हम सभी लोग जानते हैं कि हमारी, हमारे लोकतंत्र में हमारे लेजिस्लेचर की एक बहुत बड़ी भूमिका है। और जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि भारत ये लोकतंत्र की जननी है, और हम लोग सभी जानते हैं कि जिस राम राज्य की परिकल्पना महात्मा गांधी जी ने की थी, वो भी एक लोकतांत्रिक राज्य था, जिस राज्य में जो राजा है वो ट्रस्टी के रूप में राज्य संभाल रहा है और समाज का जो अंतिम व्यक्ति है उसकी बात को भी उतना ही महत्व है जितना समाज की पहली पंक्ति में बैठा हुआ व्यक्ति। तो ये लोकतंत्र की परिकल्पना राम राज्य से हमारी शुरू होती है। डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर हमेशा ये कहते थे कि जिस समय पश्चिमी दुनिया एक संघर्षशील जीवन जी रही थी, उस समय हमारे भारत में पूरे तरीके से विकसित सभ्यता लोकतांत्रिक जीवन जी रही थी। और मैं ऐसा मानता हूं कि कुछ उदाहरण भी वो हमेशा देते हैं कि पहली शताब्दी का उदाहरण वो देते हैं कि जब हमारे बुद्ध भिक्षुओं ने एक लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत ऐसी व्यवस्था खड़ी की थी कि जिसमें सभी को मत देने का अधिकार था और एक व्यवस्था के तहत रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया जाता था, जिसके चलते सब लोग उसको मान्यता देते थे। हम सबने देखा है कि करीब 10वीं शताब्दी में जो चोल साम्राज्य था, उस साम्राज्य में भी हमें पंचायत राज व्यवस्था इस देश के अंदर दिखाई देती है। हमारे जनपदों की व्यवस्था भी हम सब लोगों ने अपने इतिहास में पढ़ी है कि जो पूरे तरीके से लोकतांत्रिक पद्धति से काम करती थी। भगवान बसवन्ना ने जो अनुभव मंटपम की व्यवस्था खड़ी की थी, वो व्यवस्था भी इसी प्रकार की थी कि जिसमें हर व्यक्ति को अपना विचार रखने का अधिकार था। तो मैं ऐसा मानता हूं कि भारत में एक बहुत बड़ी परंपरा हमारे लोकतंत्र की है और अब उस लोकतंत्र की परंपरा को निभाने का और उसे और समृद्ध करने का एक ऐतिहासिक ऐसी जिम्मेवारी हमारे सारे जो यहाँ पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स है उनके ऊपर आकर पड़ी है।